अज अमर जद कर परतेया तां कर विच हरान कर देन वली शांती सी अपने कमरे दी तरफ वदया तां उसनू फोन पर गल कर दी अपनी पतनी दी हसी सुनाई दी ती अमर पर दे लई हुन कोल ना फटकने देने दा इंतजाम कर लिया है मैं गोद विच सिर रखना तां दूर अमर हुन अपनी मादा चेहरा तक देखने नू तरस जावेगा कोटिल हसी दे नाल तीमी अवाज विच फोन पर गल कर दी होई मंजू दी कडवाहट परी गला ने अमर नू हिला के रख दिता कुछ देर तक उसनू समझ ही नहीं आया की ही हो क्या रहा है पर जिवे ही उस दी अखा तो परदा हटेया उसनू समझ आ गया उस दी पतनी मंजू ने उस दी मानू कर तो कड़न दे लई साजिश रची है ता दो जोरदर थपड अपनी पतनी दे मूँ पर जड़ दिते अमर ने उसने तै कर लिया की हो किसी वी हाल वीच अपनी मानू किते जाने नहीं दे वेगा अपने कमरे विच इक बैग विच अपने कपडे रख दी होई मादे पैरा विच जाके गिर गया रोया बेंती कीती हाथ जोडे पर मा नहीं मनी तरसन योग बन के रहना शुरू तो ही मादी फितरत विच नहीं सी इक सवा भी मैनी महला जो ठहरी ता अपने आतम सनमान दी रख्या कर दे होई मादे जान दे बाद उना दे सिराने हेठा इक लिफाफा मिलिया लिख्या सी आखिर क्यों एक इनसान अपने आपनों परिवार रूपी माला विच पिरोंदा है सिरफ इस लई ना ताकि हर मेंबर एक दूसरे दे सुख दुख दा साथी बन सके पर जद वक्त दे विचारां दे परिवर्तन नाल परिवार रूपी माला तुटन लगगे ता इकल्ले मोत्ती दी तरा लुड़कने दी बजाए उत्थे दो निकल जाना ही बहतर हुंदा है पता है मैंनू अमर इस समय तेरी अख़्ा विच हंजू ओनगे पर मेरे कोल सिरफ एही इक रास्ता सी तेरी ग्रस्ती नू बचाउने दा इक मा दे दिल दे तार अपने बच्चें दे दिल नाल जुड़े हुंदे हन अते ज़द ही तार हिलन लगदे हन ता पता चल जानता है की किसी ने सा नू याद किता है अते जिस पल सा नू इस एहसास महसूस होएगा असी जरूर मिलांगे तुसी सब लोक अपना ख्याल रखना तेरी मा चिठी दे पिछले इससे पर मा ब्रिद आश्रम दा पता वी लिख के रख गई सी आशिरवाद ब्रिद आश्रम पते आला अमर दा साल दा सी जद उस दे पिता जी नू लखवा मार गया सी जद तो वीलचेर पर ही सी उस दी अम्मा ने मा आते बाब दोनना दी जिम्मेवारियां के में संभाल ली अमर ही देख के दांग रह गया सी आपने बच्च्यां दी पड़ाई उना दी सेहत उना दी खुशी मा दी दुनियां इत्थे तक ही सिमट कर रह गई सी जद अमर दी नोकरी लगई ता मा दे चैरे पर एक संतुष्टी परी चलक दिखाई पई जिमें इस दिन दे लई ही ओ जी रही सी मंजू एक गरीब परिवार दी कुड़ी सी जिजदा अमर नाल पांच साल पहला व्या होया सी लखा रुपे देहेज दे परस्ताव नू लेके कई अमीर परिवारा तो अमर दे लई रिष्टे आये सी पर मा ही गल दोरांदी सी की गरीब कर दी कुड़ी होवेगी ता रिष्ट्या नू एहमियत देवेगी कर दा महोल खुशहाल बनेगा चंगी पतनी अते सोनी नू साबत होवेगी माने ता मंजूनू प्यारते अपना पन ही दित्ता अपनी नू विच उना दी आतमा वस दी सी उसनू सजदे सवर्दे देख मा मोपावनाल हिलोरे लेंदी सी जदवी कोई मंजू दी कमियां गिनवाउंदा सी ता चाटन नाल मोर्चा संबाल लेंदी सी अते केंदी मेरी दीपा अम्मा दीती नू क्या उन्दा सी पर होली होली जिम्मेवारियां दे बोज हेठां सब कुझ सिख लेया उसने व्यादे एक साल बितने दे बाद अमर एक बेटे दा पिता वी बन गया अम्मा दा चहरा खुशी नाल चमक उठ्या सी प्यार नाल गोपाल कहके पकार दी सी अम्मा उसनू चाली दिना तक अम्मा ने अपनी नूनू बिस्तर दो उठन नहीं दित्ता सी अम्मा ने अपनी बेटी दीपानू वी बुलावा पेज्या ननद पोजाई गप्पा मार दी सी अते अम्मा चोंका सबाल दी अम्मा हून ता मही ना हूने नू आया मेरी सासने ता ग्यारा दिन विच ही मेंनू खड़ा कर दित्ता सी दीपा दे कहने पर अम्मा चाट नाल बोली तेरे सुसुराल विच हुन्दा होवेगा ऐसा जेकर मैं थोड़ा बोट काम कार लवांगी ता मेरा शरीर किस नहीं जावेगा अते फिर सयुक्त परिवारता इसी दा नाम है की जरूरत पहने पर एक दूसरे दे कम आओ अम्मा ता अम्मा पिता जी नू वी अपनी नू पर बहुत मान होया कर दा सी पर पिता जी दी मोत दे बाद काफी कुझ बदल गया उना दे मोत तो ले के तेरवी तक अम्मा तुट के ठक चुकी सी हाला की उना दा बेटा उना दा बहुत त्यान रखदा सी पर आउने जाने वाले रिष्टे दार उना नू नू तो संबल के रहने दी चेतवानी जरूर दे जान्दे सी की पती दे जाने दे बाद पतनी दा सब कुझ खो जान्दा है पर अम्मा ता अम्मा ठहरी उना दी गल्ला सुन अम्मा कहन दी जिन्ने मू उन्निया गल्ला मैं ऐसी नकारत तमक सोच नाल अपने परिवार दा महोल खराब नहीं होन देवांगी लोका दी अवाजाई बंद होई ता अम्मा पुराणे दिना पर मूड आई अपने पोते गुपाल दे नाल उसी तरह हस दी खेल दी करदा कमकाज भी करदी पर रात दे नो वजे ही अपने कमरे दा दरवाज्या बंद करके सोजान्दी अमर जंगी तरह समझदा सी की बारा वजे तक जागने वाली अम्मा कदी नो वजे सो ही नहीं सकदी इक रात अमन ने अम्मा दे कमरे दी बत्ती जल्दी देखी ता उना दे कमरे विच चला गया पिता जी दी डाइरी पढ़ दे अम्मा रोंदी जा रही सी अमर नो देख दे ही ठिटक के बैठ गई तू सोया नहीं हुने तक तुसी नहीं सोये ता मैं के में सो जावा अम्मा इस तरह ता तुसी बिमार हो जाओगी अमर ने चिंतित आवाज विच केहा अच्छा है ना तेरे पिता जी दे कोल चली जाओगी बेशक तेरे पिता जी वीलचेर पर बैठे रहने सी चलने फिरने तो लचार सी पर उना दा साथ ही बहुत वड़ा साहरा सी मेरे लई उना द जाने दे बाद हुन मेरे जीने दा मकसद ही क्या रह गया है साब कुझ ता दे दिता तेरे पिता जी ने मेननू इना मान सनमान अते ज़त परी जिंदगी हुन ता कोई शिकायत नहीं है मेननू तू तू अपनी गरस्ती विच राम गया है पोते दा मू देख लिया हुन ता इक इक दिन तेरे पिता जी दे बिना पारी जिहा लगदा है एह जा ना कहो अम्मा कदी सोच्या है मैं कि में रह पाऊंगा तो अड़े बिना कैंदे हुए अमर दी अखा विच हंजू आ गए पर उना हंजूआ दे टपकने तो पहला अम्मा ने अपने आचल विच उना नू समेट लेया सी अम्मा नू इकला पन महसूस ना हो इसलई अमर ने अपने बेटे गोपाल नू वी अम्मा दे कोल ही सोने नू केहा हुण अम्मा वी अपना दिल बहलाने दे लई गोपाल नू स्कूल बस तक चड़ आउंदी सी अते उसनू लेवी आउंदी सी अमर सारे काम अम्मा तो पुच के ही करदा सी इक दो दिन चड़ के दीपा वी अम्मा नाल मिलन आजाया करदी सी इस तरह नाल मोहोल बदलन लगा सी पर हुण मंजूनू हर पल लगन लगा सी की उस दी जगा उस तो खोई जा रही है पती दा जरूरत तो ज़्यादा अपनी अम्मा दे नाल लगाव उसनू जरावी पसांद नहीं सी आउंदे जांदे अम्मा नू एक ताना मारदी रहंदी तो नू तां अपनी मा दे इलावा होर कोई नजर ही नहीं आउंदा इस पर अम्मा कहनदा कुझ ही समे दी गल है मंजू जिवें जिवें समे बीतेगा अम्मा नू वी पिता जी दे बिना रहने दी आदत हो जावेगी दीवे दी बत्ती दी तरां होया करदे सी अम्मा आते पिता जी जरा सुचो किनी कली हो गई होनगी अम्मा पिता जी दे जाने दे बाद अरे पिता जी ता मेरे भी गुजरे सी जद ता चार दिन रसमा निभा के आपने कर चले आए सी तुसी अते इत्थे दो मिने तो उपर हो गए हुने तक अम्मा नू सिर पर बिठाए होए हो उपर तो तो अड़ी पैन अलग तो तमक पैंदी है इत्थे अमर ने उस समय उसनू चुप करवा दिता पर कोल दे कमरे विच बैठी अम्मा ने सब कोज सून लेया सी उस दे तन बदन विच अग जही लग गई सी सोचन लगई की सुहाग उना दा उजडेया ना अज तक उना ने किसी तो कोज मंग गया ना ही कदी कोई गिला शिकवा किता फिर कि में उना दी नूदे मान विच उना दे लई इन्नी कडवाहट आ गई क्यों उसनू सारी समस्यावाद दी जड़ विच मैं ही नजर आउंदी हाँ उस दे बाद अम्मा ने एक एहम फैंसला लेया ओ हर रोज शाम नू सत संग पर निकल जान दी कुछ देर परवचन सुन दी हम उमर ओरता दे नाल बैठ दी अते फिर वापिस आ जान दी पर शाम नू जड़ वी अमर अम्मा दे कमरे विच जान दा तां अम्मा नू ना पाके मन्जू तो सवाल कर दा तां इस पर वी मन्जू चिड के बोल दी होर कुछ कम तंदाता है नहीं तां रोज शाम नू उटके कुमन निकल पैंदी हान इक शाम नू जद अम्मा कर मुडी तां कर कुरकशेतर दा मेदान बनिया होया सी मंजू बुरी तरा नाल चीक रही सी मेरी तां किस्मत फुट गई इसकार विच रहे के कुछ पैसे अपने शोंक दे लई वी खर्च करना चाहां तां ओ वी नहीं मिल दे पुत दी जिम्मेदारी है इसलई नोकरी भी नहीं कर सकती अगले दिन अम्मा ने मंजू नू प्यार नाल समझाया कि जे कर तेरी इच्छा है तां तू नोकरी कर ले गपाल नू मैं संभाल लवांगी चार पैसे कर विच आउन गे तां तू अपने शोंक वी पूरे कर ले ना उसदे बाद मंजू ने नोकरी करनी शुरू कर दिती कर दा काम अते बच्चे दी देख पाल अम्मा कर लेंदी सी फिर कुछ समय बाद एक दिन अम्मा ने अम्मा दे हत विच एक कागज दिन्दे होए बोल लिया मा पिता जी दी इंशोरश दे पांच लख मिले हन तां मैं इस दी एफडी करवा दिती है तो अड़े नाम इसनू अपने कोल संभाल के राख लओ इस पर अम्मा ने किया अरे बेटा मैं क्या करूंगी इनने पैसें दा तूं ही राख ले एक कागज अपने कोल नहीं अम्मा पैसा तो अड़ा है सुख दुख विच तो अड़े काम आवेगा तूसी रखो मन्जू ने सुनया ता अपना मत्था पिटना शुरू कार दिता अते अम्मा नू आड़े हत लेंदे बोली राजी खुशी अम्मा तो नू अपनी जमा पुंजी सोब रही सी ता लई क्यू नहीं तुसी हुण ता तेरी अम्मा सारी उमर इस पैसें पर कुंडली मार के बैठी रहेगी इस पर अम्मर नू वी गुसा चड़ गया दोनना दे चगडे दी अवाज्यां अम्मा दे कमरे तक आ रही सी हाजुआ नाल पर यह खा लई अम्मा सोच रही सी की आखिर इस अब क्या हो रहा है मेरे कार विच उस दे बाद ता ऐसी सतीती आ गई की अम्मा फुटी अख नहीं सोहांदी सी मंजुनू अम्मा दे हर कम विच मीन में कड़ना हर छोटी छोटी गल पर रुसना हर किसी दी गालनू कटने जी में गला मंजुदे वेवार दा हिसा बन दी चली गई पीता जी नू गए जद एक साल बीत गया था ब्रामन पोज दा योजन किता गया बहुत ज्यादा तना दी सतिती वीच रहने दे कारण अम्मा दे गोड्यां वीच दर्द होन लगा सी सारा खाना मंजुनू ही बनाउना पेया खाना बनाउने तो समदित अम्मा कोई सला देन लग दी ता मंजु उना नू कूर के देखन लग दी उस समय ता मंजु चूप रही पर ब्रामन पोजन खतम होने दे बाद जद सब लोग चले गए ता मंजु ने हंगामा कर दिता की जा ता अम्मा ब्रिद्ध अश्रम जाएगी नई ता ओई कर छट के चली जावेगी अम्मा सोचन लगी की जद परिवार दे लोग पुराने समान नू कूडा समझ के सुटने पर उतर ही जानता पलाई इस वीच है की उस समान नू किसी सुरख्यत सथान पर पहुचा दिता जावे शायद उसमान किसी दे कम ही आजावे सोच दे होए अम्मा ने अपनी जिन्दगी दासाब तो बड़ा फैसला कार लेया सी पुतोन मेरी जिन्दगी बची ही किनी है मेरे लही तू अपनी गरस्ती वीच दरार ना पा अमर दे कार लुटने पर अम्मा ने गंबीर सवर विच बोल लेया सी अमर नू पावक हुंदे देखके किते पुतर दे प्यार दी बेडियां अम्मा नू रोक ना लेन सोच दे होए मंजू तिखे सवर विच बोली जाना तां अम्मा सभी नू है अते रही दरार दी गल तां उतां कद तो पै चुकी है उन किते दरार खाई विच ना बदल जावे इसोच लवो अपने पुत दी गरस्ती सही सलामत चाउंदी हो तां चली जाओ बृद आश्रम आए दिन अम्मा पर तिरसकार दी बुचार कर दी होई मंजू बस इसी इंतजार विच बैठी सी की कद अम्मा कर छड़े अते उसनू संपूरन सफलता हासिल हो आज अम्मा दे जाने दे बाद अमर अपनी मादी लिखी होई चिठी नू पढ़के फुट फुट के रोन लगा होली होली इक साल बीत गया पर आज वी अमर रोज अपनी मादी चिठी नू पढ़के उसनू सिन्ने नल लगाया कारदा सी हमेशा चिठी विच उसनू तेर सारा प्यार चुर्डीयां परा चहरा लई ओमा नजर आउंदी सी जिसने हमेशा उसनू प्यार ही दितता जिसने नूम ही ने उसनू अपनी कुख विच रख्या अपने खून मास नाल उसनू पालेया आचल दी छाँ दिती चिठी पड़ दे होए अक्सर उस दे हंजू चिठी पर गिर जान दे सी हुन ता चिठी पर लिखे बहुत सारे शब्द वी उना हंजू नाल तुंदले पै गए सी एक सवेर अमर अमा दी चिठी खोले बैठा सी चिठी पड़ के अमर दे मन विच विचारां दी बाड जही आ गई मंजू चा लेके अंदर आई ता अमर ने चा पीने तो मना कर दिता अमर दी अवाज दे परिपन तो ही मंजू ने अंदाज्या लगा लेया सी कि अमा दे लई अमर दी दबीट की पावनमा फिर तो जागरुकत हो उठी हन मंजू ने उसनू कुछ कहना चाया पर उस दी गल कट दे होए अमर ने किया मैं मा नाल मिलने पटे आले जा रहे हैं हाँ अमा दे प्यार दा खिचाव इना सी कि मंजू अवाज लगांदी रहे गई पर अमर ते जी नाल कर तो बाहर निकल गया ट्रेन दी सीट पर बैठे अमर दे सामने फिर तो ओई दरिश जीवित हो उठा जद मंजू ने उस दी अम्मा नू इनना जलील किता सी कि ओ अपना समान बन के कर तो जाने दे लई मजबूर हो गई सी ब्रिद आश्रम एक कंटे दी दूरी पर सी रस्ते विच एक स्टेशन पर ओतर के उस दा मन होया की एक कप चा पीलवा ब्रिद आश्रम विच पता नहीं चा मिलेगी वीजा नहीं ता तुरंत ख्याल आया की माता बार बार चा पिंदी सी जदू पड़दा सी ता रात विच उस दे नाड जाग दी सी आते हर एक कंटे बाद उस दे लई कड़क चाहा बना के ले आउंदी सी विचारा विच डूपदा उतरदा अमर आश्रम दे गेट दे सामने आ खड़ा होया ब्रिद आश्रम नू देखदे ना जाने उस नू क्यों लग रहा सी कि उस दी अम्मा इत्ते पोरन रूप नाड सुरख्यत है अंदर जाके देख्या था अम्मा अपने कमरे विच बैठी एक बच्चे दे नाड लाड प्यार कर रही सी अमननू देखदे ही उना दी अखा पर आई आते प्यार परे लहजे विच बोली इकले ही आया है मेरी नू मन्जू किते है गोपाल किते है बोल दे होए अम्मा अपनी हंजू परी अखा अखा लुकांदे होए इदर उदर देखन लगी अम्मर ने अम्मा दा हत अपने हतां विच ले लिया फिर अम्मा बोली तू नू नू कम पर जाने तो रोकदा ता नहीं न जानदा है जद बच्चे अपने पैरां पर खड़े हो जानदे हनता ओरत नू एक खालीपन दा एहसास होन लगदा है अपनी जिंदगी वियर्थ लगण लगदी है कैंदे कैंदे अम्मा रुआसी हो गई अते अपने अंदर दे दर्दनू लुकाने दे लई इक हलकी जे मुसकान अम्मा दे चेहरे पर आ गई अते फिर बेटे दाते आन उस दे हंजुआ दी तरफ ना जावे इकोशिश कारदे होए अम्मा तुरुंत बोली अच्छा क्या खाऊंगा दास मठरी पेडा जा लड़ू अम्मा पिछे मुड के अलमारी विचिर्टों डब्बे निकलन लगई अम्मा तो नू इस अब कोण लिया के दिन्दा है अम्मा ने उस्त सुकता नाल पुच्छया ता अम्मा बोली चोंकीदार नू बी पजार उपए दे के मंगवा लेंदी हां बृद्ध अश्रम दे पिछे ही अनाथ अश्रम बनिया होया है गोपाल जैसे काफी बच्चे मिलने दे लई आउंदे रहंदे हन आते कोजी भी मंगण लगदे हन साच दस्ता उनानू खवांदी हां ता इमें लगदा है जीमें मैं गोपाल नू खिला रही हां केंदे होये अम्मा ने लड़ू उस्त दी तरफ वदा दिता अम्मा दी गल्ला सुन के अमर दी अक्खा तो अंजू वेहन लगए सोचन लगगा उसने मानू इथे आउन क्यों दिता सैंकडे जवार खुद तो पुछया गया इव सवाल अज वी उस दी जमीर नू कोई तसली बक्षिस उत्तर नहीं दे पाया मानू आश्रम पे जने विच्च मंजू दी तत परता आते बेटे दाकर बन्या रहे इस दे लई मा दात्याग दोनना दे अग्यो कुझ ना कर सक्या मा तुसी मेरे खाने पीने दी चिंता ना करो आज तां आसी मा पुत सिर्फ गल्ला ही करांगे लाड़ जतांदा होया अमर बोल्या आते अपनी मा दी गोदी विच्च सिर्फ रख दिता उस दे वार वार मना करने दे बावजुद अम्मा उस दे सिर्फ विच्च तेल लगाउन बैठ गई पुछन लगी मंजू की में है मेरा बाल गोपाल की में है सवाल करदे करदे ही अम्मा दी अवाज दा गिल्ला पन साफ साफ पगड़ विच्च आ रहा सी अमर खुद नू फिर तो कठगरे विच्च खड़ा पा रहा सी परंतु दूसरी तरफ ही ममताई ममतामाई सपर्श उस नू होर सकून दिन्दे जा रहा सी उस दा मन हो रहा सी की मा दी गोद विच्च सिर छुपाके फुट फुट के रोप वे मंजूता प्राई सी पर ऊता अम्मा दा ही पुत सी अपनी गरश्टी बचाने दे लई उसने इनि वड़ी कीमत कीमे चुका दिती क्या उस दी गरस्ती इन्नी कीम्ती सी की उस दी बुड़ी मा दा प्यार भी उस दे अग्गे छोटा पैजावे मा दी गोद विच सिर रखके उसनू इन्नी शान्ती मिली की उसनू समेध दा पता ही ना चलिया थोड़ी देर बाद कड़ी देखी तां ओ उठ के खड़ा होया पारी मन नाल बोलिया चंगा मा मैं चल्दा हाँ अमर दी इह वाज सुन्दे ही अम्मा दे मन विच इक इक चीक उठी पर ओ अमर दे सामने कमजोर नहीं पैना चौंदी सी इसलई एक प्यारी मुस्कान दे नाल उसनू अलविदा किता आश्रम दे कोल ही गंगा दा काट सी अपने आपनू असहाए पाके अमर अंदर ही अंदर तनाव महसूस कर रहा सी तां कुझ देर गंगा गिनारे बैठ गया मन ही मन इक ही गल सोच रहा सी काश हो कुझ कारपाउंदा इडना वड़ा ब्रहमंड अकाश तारे तार मंडल सूरज अते चंदर मा सारे अपने तूडे ते अपना फर्ज निबाउंदे रहन दे हन कमाल दी विवस्ता है फिर असी इंसान इनने अलसंतूलित क्यों हाँ सोच दे होए अमर दे मन विच अजीब जही बेचैनी पैदा होन लगी सी कई वार सोच या कि ओ कुझ बोल दा क्यों नहीं अपनी आत्मा पर बोज लेक के जिन्दा क्यों है क्या मा दे प्यार दा इसिला दे रहा है ओ सोच ही रहा सी इक छपाक दी अवाज आई अते किसी और दी चीक सुनाई दिती बचाओ मेरा बच्चा डूब रहा है कोई ता बचाओ मेरा बच्चा डूब रहा है कोई ता बचाओ बेचैन मा दी दिल दहला देने वाली चीक सुनाई पैंदे ही अमर अपने विचारा तो बार आ गया जद तक उस बच्चे नू बचाने दे लई मावी उस दे पिछे नदी विच डुब की लगा चुकी सी ना मादा पता है ना बच्चे दा तिन चार लोग पाणी विच संगर्ष कर दे दिखाई दे रहे सी थोड़ी ही देर विच बच्चा ता लब लिया गया पर मा नहीं मिली लगदा है बच्चे नू बचाउन दी जदो जीद विच माने ही जाल समादी ले लई लोग चिकन लगे बिचारा बच्चा अनाथ हो गया मानू तैरना नहीं आउंदा सी ता छाल क्यों मारी बेचारी डूब गई इही द्रिश देगदे ही अमर दे मन विच दिल चीर देने वाला ख्याल आया कीजे कर ओ डूब रहा होंदा ता उस दी मावी एही कर दी पर उड्रपोग दी तरा अपनी पतनी दे हत्ता दी कट पुतली बना रहा सिर्व इस लई की कर दी शांती पांग ना हो वड़े बजुर्गता कर दी नी हुंदे हन बिना नी देवी कर दी क्या है क्या कदी इक पाल विच उसने फैसला कर लिया हुन चाहे जो हो जावे उँ अपने कर दी नीनू मजबूत बनावेगा ता फिर उस दा कर हनेरी तुफान साब कुझ चेल लवेगा सोच दे सार ही उँ मानू अपने नालक कर वापिस लेन लई आश्रम वाल तूरपया जिवेई आश्रम विच मा दे कमरे दी तरफ वदिया ता सामने दादरिश देखके उस दे पैरा थलो जमीन खिस गई मन्जू अमा दे पैरा विच बैठी सी मा अमनू ता मैं बहुत गुजारिश किती सी की एक वार में नू मा नाल मिलना है पर वो नहीं मनने मन दे वी कि में मेरे दुरवी विवार दे कारण ता तो नू बेकर होना प्यासी मैं हरकत वी ता ऐसी ही कीती सी मेरे प्रती उना दा विश्वाश एहजा तुट्टिया जिसनू मैं आज तक वी वापिस ना पा सकी साच दसा ता अमा मेरा ओ दुरविवार आज मैंनू ऐसे मुकाम पर ले आया है जिते रुपया पैसा आते अराम दायक जिन्दगी हुंदे होए भी कार खाली है तो अड़े हुंदे होए मैं निश्चित हो के स्कूल नोकरी करन जान दी सी मुड़ दी सी ता सब पका पकाया मिलदा सी हमें दी अग विच्च स्वा होई मैं एवी नहीं जान पाई की जो खुशी गपाल नू तो अड़े नाल मिलदी है ओ मेंगे खिलोने विच्च कित्थे मिलेगी अमर देकर तो निकलने दे बाद मेरे मन विच्च परशन उठेया की क्या प्यार दी लाट नाल मा दे मन दी ठोस होई कोमल पावनावानू पिंगलाया नहीं जा सकदा आज मैं अपने आपनू रोक नहीं पाई अम्मा अपने सामने मुझरम बनी मंजू दी गल्ला दी सचाई जान दे होई अम्मा दी अखा तो वी हंजू निकला आए दुज्ये पासे अमर उनना दोनना दे वीच्य होई गल्ला सुन के फुट फुट के रोपया अमर तू वापिस आ गया अपने हंजू पूँच दे होई अम्मा बोली अम्मा मैं अज तो नू ले बिना नहीं जाऊंगा चलो मन्जू अम्मा दा समान पैक करो अमर ने केहा ता अम्मा ने दोनना नू गले नाल लगा लेया इन जारा देख दे होई बृद आश्रम दे बाकी लोकां दी अखा विच्य भी हंजू आ गए आते अचानक तो पूरा आश्रम ताडिया नाल गोंज उठेया स्टोरी के में लगी लाइक कमेंट करके जरूर दस्यों जी